प्रिट से नई वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताने वाले हैं कि घरेलू तरीका से आप काजल कैसे बनाएं। आप पहुत छोटा बच्चा को आप लगा सकते हैं घर का काजल। बाहर का कोई भी काजल होता है तो उसमें किस तरीका से बनाता है बच्चा का बात है। और घर में पहुत तरीका से बना कर हम आपको देखाते हैं हरेलू तरीका से कैसे आप काजल बनाएं। बच्चा का आप बड़ा बड़ा होगा, बच्चा का आप सुन्दर होगा, घर का काजल से, छोटा सिसू को आप घर का काजल बना कर लगा सकते हैं, तरीका देखे यह है, यह रूई है, आप चाहें तो कोटन का कबड़ा भी ले सकते हैं, इसी तरह मोटा रूई ले ले, मोट बच्चा का आँख में किसी नहीं आएगा बच्चा का आँख स्वस्थ होगा अधी आप जमाइन से इसको जमाइन से बनाना चाहते हैं काजल तो जमाइन इसमें आप यहां भर सकते हैं जमाइन में क्या होता है कि आख कोई भी इनफेक्शन काजल जमाइन दूर करता है जमाइन ऐसे भी गुनकारी होता है तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि जमाइन से काजल कैसे बनाए तो आप वीडियो में अंतक देखें मेरे पास जमाइन और मंग्रैला मिला हुआ है तो हम इसको इस तरह करें आप थोड़ा थोड़ा इसको दे रूई के मदद में धिरे धिरे इसको भरे आपकी पास केवर जमाइन है तो आप जमाइन से बना सकते हैं पर मंग्रैला मिला हुआ है तो कोई बात नहीं है अब मंग्रैला भी डाल सकते हैं इसमें बस इस तरह फोल्ड कर देया फोल्ड करने के बाद देख सकते हैं यहां पर हम सरसो तेल सरसो तेल की बनता है काज़त सरसो तेल में भर दिया भर लें इसको फोल्ड कर दें अच्छा से तो मोटा भी रहे तो कोई बात नहीं है देख सकते हैं इस तरह बाती बनाते हैं गुरुई का बाती बनाए अराम से इसको टेल में डुबा दें आज हम काज बना के राम से दिखाएंगे आपकर बनता है यह घर का का आज हां बहार का आज में क्या होता है कोई भी कारिक क्या दे रहा ने दे रहा है तरीका बहुत अच्छा है अधर का काजल बनाने कोई इसमें भारी बात नहीं है कोई भी इंसान बना सकता है काजल को इस कटोरी के मदद से इस कटोरी में आपका सारा काजल आके चिपक जाएगा आप चाहें तो मट्टी का ले सकते हैं कटोरी पर हमारे पास इस्टील का है हम इसको इस तरह ढग देंगे इस तरह इसको ढग देंगे सारा काजल इसमें आ जाएगा ज़िए जलागे देखाते हैं देख सकते हैं सारा जो काजल है मेरा इसका टोरी में आ जाएगा कुछी इस तरह देख सकते हैं गाज हमारा काजल बना की ने बना और मेरा तिया बुद्ध गया देख सकते हैं कितना सुन्दर काजल बना है हम हलका ही काजल बनाएं इसमें तेल हमकम डाले थे हैं ज्यादा काजल का जरुद नहीं है आप ताजा काजल बना कर चममच के मदद से आप इसको कर लिजीं अधी आप ज्यादा काजल बनाना चाहते हैं तो इसमें तेल ज्यादा डाले हम तेल कम डाले थे इस थारह का डबबा है देख सकते हैं मीरा केरीम का डबबा था है ये खाली हो गया है हम इसमें डाल दुति देख सकते हैं कितना संदर काजल बना है आप इसको आप सूखा रखे या आप इस इसमें आप चाहे तो घी भी डाल सकते हैं और यह चाहे तो नागेल तेल डाल रहे हैं तेल मात्र एक बुंद इतना एक बुंद और ले ले, कम पड़ रहा है, कोई चीज में इसलिए लेने बोल रहे हैं, ताकि इसमें आपका लेटा हुआ रहेगा, कटोरी में आप करके करिएगा, तो कटोरी में साड़ा लेशड़ा जाएगा, इससे आप निकाले और लगाएं, इस तरफ, तिनका का मदस से आपको देखाते हैं यह तम पतला होगा, तिनका का मदस से देख सकते हैं, यह अहुरी के मदस से चवड़ा हुआ है, तिनका का मदस से आपका पतला होगा, इस तरह आप काजल घर पे बना सकते हैं, और आपका आख रहों सुन्दर होगा, कोई चीज का सिकाय नहीं होगा आप से पानी नहीं आएगा तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा लाइक करें सब्सक्राइब करें